हेलो नमस्कार जी, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप सभी बढ़िया होंगे और स्वस्थ होंगे। तो जी आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोयला कैसे बनता है और कोयला क्या है। यहाँ से आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में दो से तीन नंबर आने वाले हैं और फिर से आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन में अगर दे देगा तो आपके बल्ले ही बल्ले हैं। तो जी चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। और ये एकदम मोस्ट वीवीआई जो है ये क्वेश्चन होने वाला है और ये ट्वेल्थ क्लास के भी लोग देख सकते हैं या टेंथ क्लास के, दोनों को ही देख सकते हैं, समझ गए ना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कोयला कैसे बनता है? तो देखिए बहुत सालों पहले जब हमारे पृथ्वी जो थी उस उस समय मतलब पेड़ पौधे थे, ठीक है, और जीव जंतु भी थे। तो जब हमारे पृथ्वी के नीचे कुछ ऐसा हुआ होगा जैसे कि भूकंप आया होगा या कोई सुनामी उनामी मतलब कि कुछ हुआ होगा जिसके कारण जितने भी पेड़ पौधे हैं वो कहाँ चल गए, तो धरती के नीचे चल गए, यानी कि धरती के नीचे दब गए होंगे। मान लीजिए कि ये पेड़ पौधे हैं लोग और ये पृथ्वी है हमारी, मान लीजिए कि यहाँ पर भूकंप हो रहा है तो ये जितना भी पेड़ पौधे हैं यहाँ से हट कर कहाँ चले आएंगे, पृथ्वी के नीचे चले आएंगे और ऊपर से ये धरती है यानी कि मिट्टी से तोपा गए होंगे। ये इतने नीचे गए होंगे, देखते हैं ना खोद के निकाला जाता है, यानी कि समझ लीजिए कि उतना अंदर जाके दबे हुए हैं और लाखों करोड़ों वर्ष पहले यहाँ पर दबे हुए थे और ये ऑक्सीजन के संपर्क में नहीं थे। जितने भी ये कोयले बनते हैं यानी कि जो पेड़ पौधे थे वो नीचे दबने के बाद ऑक्सीजन के संपर्क यानी कि यहाँ पर ऑक्सीजन नहीं था, जिसके कारण डिकम्प्राइज यानी कि वो अपने आप में सड़ने लगे थे, यानी कि सड़ के कोयला का फॉर्म में आ गए। बहुत इस प्रक्रिया को होने में बहुत ही साल, अरबों साल लगता है, तब जाके कोयला निर्माण होता है। इतना तो समझ गए होंगे कि जब हमारे पृथ्वी के ऊपर जितने भी पेड़ पौधे थे वो किसी भी कारण, किसी घटना के कारण वो धरती के नीचे जाके दब गए और वहाँ पे ऑक्सीजन नहीं थी, जिसके कारण वो डिकम्प्राइज हो गए, यानी कि वो सड़ना शुरू कर दिए और वो कोयला के फॉर्म में आ गए। कोयला ऐसे बनता है। अब इसके प्रकार के बारे में समझ लेते हैं। जैसे कि कोई होता है ना जी कि वो लड़का बहुत अच्छा लगा, मतलब कि बहुत अच्छा पढ़ने में होता है और दूसरा लड़का अच्छा पढ़ने में नहीं होता है, तो वो प्रकार हो गया। जैसे कि समझ लो कि उस लड़का का प्रकार जो है वो उच्च कोयला मतलब कि उच्च कोटि का है क्योंकि वो ज़्यादा पढ़ता है, और एक हो गया निम्न कोटि, और दो और दोगो जो होता है वो बिच बिचवा होता है। तो चलिए इसी में समझते हैं कोयला के प्रकार को।
कोयला के प्रकार देखिए, पहला था, पहला जो कोयला होता है उसका नाम है एंथ्रासाइट। ये एकदम उच्च कोय उच्च जो कोटि का कोयला होता है, यानी कि ये जो जलता है तो धुआं नहीं देता है और ज़्यादा देर तक उष्मा प्रदान करता है, इसलिए इसे उच्च कोयला, उच्च कोटि का कोयला भी कहते हैं और इसका नाम है एंथ्रासाइट। याद कर लीजिएगा, ऑब्जेक्टिव में बहुत पूछता है। दूसरा आ गया बिटुमिनस, इसे भूरा कोयला भी कहा, कहा जाता है। ये थोड़ा एंथ्रासाइट से थोड़ा निम्न कोयला होता है, यानी कि एंथ्रासाइट से थोड़ा कम इसमें कार्बन होता है और ज़्यादा कार्बन किस में होता है तो एंथ्रासाइट में, और थोड़ा सा कम किस में होता है बिटुमिनस में। इसके बाद आता है लिग्नाइट। लिग्नाइट कोयला ये मतलब पिछड़ा जनजाति में आ गया। उसके बाद पीट कोयला, ये एकदम मतलब नहीं बोला छुद्दर, यानी कि इसका बहुत ही घटिया किस्म का कोयला होता है पीट कोयला, आप छुद्दर भी कह सकते हैं इसको। आपने कोयला के तो प्रकार जान लिया है। इसमें कार्बन की मात्रा 90 से पंचानवे परसेंट की होती है और इसमें 80 से पचासी और इसमें 60 से पैंसठ और इसमें 30 से 35, यानी कि इसमें हो जाएगा आपका 90 परसेंट औसत लेके चले, इसमें हो जाएगा 80 परसेंट और इसमें लेके हम चले 60 परसेंट तथा इसमें तीस परसेंट या पैंतीस पैंतीस परसेंट लेके चलते हैं। इसमें कार्बन की मात्रा कितनी होती है, पहला में हो जाएगा नब्बे, दूसरा में हो जाएगा अस्सी, तीसरा में साठ और चौथा में पैंतीस। अब देखिए जितना ज़्यादा कार्बन की मात्रा होगी उतना अच्छा कोयला होगा, यानी कि जितना ज़्यादा कार्बन की मात्रा होगी जिस चीज़ में, वो जलने का भी बहुत अच्छा और धुआं भी नहीं देगा। अब आप बोलिएगा कि जितना भी चीज़ जलता है उस सब में कार्बन होता है। जी हाँ, उस सब में कार्बन होता है। आप मनुष्य का शरीर भी जलते हुए देखिएगा, यानी कि हम लोग के शरीर में भी कार्बन है, ठीक है। लोहा में कार्बन की मात्रा कम पाई जाती है, जिसके कारण यानी कि पाई ही नहीं जाती है, उसके कारण लोहा को आप जलते हुए कभी देखे हैं? नहीं देखिए, नहीं देखिए होइएगा। यानी कि जितने भी चीज़ जो जलता है उस सब में कार्बन होता है। अब चलिए इसके प्रकार के जो विशेषताएं हैं उसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। चलिए तो देखिए बबुआ लोग, कार्बन की मात्रा के आधार पर कोयले को कितने भागों में बांटा गया है? चार भागों में बांटा गया है, यानी कि चार वर्गों में रखा गया है। किसके आधार पर? तो कार्बन की। पहले ही बोले थे हम, जिसमें जितना ज़्यादा कार्बन होगा वो कोयला उतना ही अच्छा होगा, जलने में भी और मतलब सब चीज़ में वो उष्मा भी ज़्यादा देगा, धुआं भी नहीं देगा। समझ रहे हो लोग ना? चलिए अब चलते हैं पहला प्रकार यानी कि एंथ्रासाइट पर। ये सर्वोच्च कोटि का कोयला होता है, यानी कि ये सबसे बढ़िया कोयला होता है, जिसमें कार्बन की मात्रा 90 परसेंट तक पाई जाती है। हम क्या बोले थे, कार्बन की जो मात्रा है इसमें 90 परसेंट तक पाई जाती है।
जलने पर धुआं नहीं देता है, देर तक उष्मा देता है। इसे कोकिंग कोयला भी कहते हैं। इसे धातु गलाने का प्रयोग किया जाता है। कोकिंग कोयला भी किसे कहते हैं? तो एंथ्रासाइट को ही कोकिंग कोयला भी कहते हैं। और ये जलता है तो ना मात्र, यानी कि बिल्कुल ना मात्र सा धुआं देता है। अब बताइए, अब कोई भी चीज़ जलेगी तो थोड़ा सा ना थोड़ा सा तो धुआं देगी जी, ऐसा बात तो नहीं है कि एकदम धुआं नहीं देगी। जो भी चीज़ जलेगी वो थोड़ा सा ना तो थोड़ा धुआं देगी ही। और ख़ास बात है कोयला, कोयला जलेगा तो थोड़ा सा ना थोड़ा सा धुआं देगा, इसलिए ना मात्र का धुआं देता है और उष्मा सबसे ज़्यादा देर तक देता है। समझ गए बबुआ? अब चलिए इसके दूसरे प्रकार की ओर बढ़ते हैं। दूसरा जो इसका प्रकार है वो है बिटुमिनस। इस प्रकार के कोयले को, कोयले में कार्बन की मात्रा 70 से 90 तक होती है। यहाँ पे ये 70 से 90 गलत है, यहाँ पर 60 से 65 के बीच में होना चाहिए। ठीक है बबुआ लोगिन, समझ गए ना? या 70 भी कभी-कभी हो जाता है, ये 90 जो दिया है ये गलत है। ठीक है, इसमें कोयला की मात्रा अपनी तरफ से बोल रहे हैं, इसमें कोयला की मात्रा 60 से 70 तक, सत्तर, सत्तर परसेंट तक होती है। इसे प्रयुक्त का कोकिंग कोयला भी कहते हैं। भारत में अधिकतर इस प्रकार के कोयला मिलते हैं, यानी कि हमारा भारत में सबसे ज़्यादा कौन सा कोयला मिलता है तो बिटुमिनस मिलता है। इसे घरेलू कोयला भी कहते हैं, चाहे भूरा कोयला भी इसे कहते हैं। अब चलिए इसके दूसरे प्रकार की ओर चलते हैं, कोयले के दूसरे प्रकार की ओर। कोयले का दूसरा प्रकार लिग्नाइट कोयला। यह निम्न कोटि का कोयला होता है, यानी कि सबसे घटिया, वही सबसे क्षुद्र कोटि का कोयला होता है। इसमें 30 से 70 तक कार्बन पाए जाते हैं। बबुआ ये गलत है, 30 से 70 नहीं होगा, ठीक है, हम जितना बताए होंगे उतना ही होगा। इसमें उष्मा कम और धुआं अधिक होता है, इसे भूरा कोयला भी कहते हैं। लिग्नाइट कोयला को भी हम लोग क्या भूरा कोयला भी बोल सकते हैं। और ये जलता है तो उष्मा सबसे कम देता है और धुआं सबसे ज़्यादा देता है। अब देखे होंगे ना, जो छुदर लड़का होता है वो पढ़ने में कम रहता है और बचर बचर करने में सबसे आगे रहता है। इसी प्रकार है ये लिग्नाइट कोयला, समझ गए। चलिए इसके आखिरी प्रकार की ओर बढ़ते हैं, पीट कोयला, यानी कि पीट पीट के थूर चट्टा को एकदम घटिया कोयला है। इससे कार्बन की मात्रा, इसमें कार्बन की मात्रा 30 से 30 से 35 के परसेंट के बीच से, मतलब 30 से भी कम पाई जाती है। यहाँ पर 30, 30 तक हो सकता है पीट कोयला में, 30 से भी कम पाई जाती है, आप लिख सकते हैं। इस प्रकार कोयला का ये मतलब पूर्व दलित यानी कि एकदम घटिया भाग है, ठीक है। कोयला का पूर्व दलित भागों में मिलता है, यानी कि एकदम साफ जो कोयला जब नीचे नहीं होता है खदान लिए तो नीचे जो बिटूर सुहुर के जो कोयला मिलता है वही होता है पीट कोयला, यानी कि सबसे घटिया किस्म का कोयला, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।